मेरे दोस्त क्या आप जानते हो कि आजकल के युवाओं की प्रोब्लम क्या है उन्होंने अपने आपको इतना ज्यादा कमजोर बना लिया है कि वो ज्यादतर डिसिजन ले ही नहीं पाते हैं आपको अपने आप पर विश्वास ही नहीं है तभी तो इस समाज के लोगों की बा तो इन समाज के लोगों की बातों पर ध्यान देना बंद करो अंदे बहरे गूंगे बन जाओ अपने लक्ष के लिए सिर्फ अपने काम पर ध्यान दो क्योंकि इस दुनिया में इतने सारे लोग खाली बेठे हैं कि वो ना तो खुद कुछ करेंगे और ना ही वो किसी और को कुछ करने देंगे और साथ ही एसे लोग आपका मनोबल भी तोड़ देंगे इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि आप एसे लोगों रिस्तेदारों पडोसी समाज क्या कहेगा इसके बारे में कभी मत सोचो बस अपने आप अपने गोल्स अपने सपने अपने जीवन पर ध्यान सीखने पर ध्यान दो कहने दो इन लोगों को जो भी कहते ही ये आप बस अपनी मेहनत पर ध्यान दो और एक दिन उन्हें सफल होकर दिखाओ उसके बाद ये लोग समाज आपसे कुछ नहीं बोलेगा क्योंकि आपने हमेशा देखा होगा कि वो रिस्तेदार भी पराय हो जा कि आप उनसे पेसे मांग लो इसलिए दोस्तों जल्द से जल्द कमाना शुरू करो कुछ बन जाओ क्योंकि end of the day कोई आप से आपकी education आपके marks नहीं पूछेंगे बलकि वो पूछेंगे तो आपकी income आप पेसा कितना कमाते हैं इसलिए मेरे भाईयों और बहनों मेहनत करो न पाला लगा दो आप दसवी फेल हो बारवी फेल हो आपने PhD की है या नहीं की है कोई फरक नहीं पड़ता है आप इतिहास रच सकते हो कितने लोग है टाटा अंबानी अडानी विराट कोली आमिर खान इन लोगों ने कोई PhD थोड़ी ना कर रखी है इन में से किसी ने दसवी कर रखी है किसी ने बारवी की है कोई फेल है फिर भी इन सभी लोगों ने इतिहास बनाया है ना और आज बड़े बड़े लोग इंजीनियर्स highly educated person इनके अंडर में काम करते हैं आपके अंदर योगिता है तो आपके पीछे पड़े लिखे लोग भी घुमेंगे तुम में क काबीलियत हो तो क्या नहीं किया जा सकता है मेरे दोस्त वो काबीलियत डिग्रियों से नहीं आएगी लेकिन सिर्फ डिग्रियां ही सब कुछ होती है ये सोच आपकी गलत है बस आपके अंदर एक जनून एक जज़बा होना चाहिए कुछ कर दिखाने का फिर जो चीज तु कमजोर रस्सी भी लगतार प्रियास से मजबूत पत्थर को भी काड़ देती है तुम बस मेहनत करते जाओ एक दिन तुम्हारी मेहनत भी जरूर रंग लाएगी कुछ युनीक करो कि जिससे दुनिया में तुम्हारा नाम बन जाए पूरी दुनिया तुम्हें तुम्हारे नाम से पहचाने बस तुम अपने अंदर के उस इंसान को जगाओ जिसे हारना पसंद नहीं है जो सिर्फ जीतना जानता है जिसके लिए कुछ इंपोसिबल नहीं है कुछ करो अमीर बनके दिखाओ तुम्हारे माबाप को भी लगना चाहिए कि हां ये मेरा बेटा ये बेट करो आज अभी इसी पल राइट नाउ और दिखा दो इस दुनिया को कि तुम क्या चीज हो क्योंकि मोती कभी भी किनारों पर खुद नहीं आते उन्हें पाने के लिए समुंदर में उतरना ही पड़ता है दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल वीडियो में